असलाम वालेकुम प्यारे बच्चों आज हम जमीन की गर्दिश इस सबक के बारे में मालमात हासिल करेंगे बच्चो ये जमीन की गर्थिश क्या है ये समझेने से पहले हम महवर और महवरी गर्थिश इसके बारे में समझ लेते हैं तो आएए देखते हैं ये तस्विर जो आपको नजर आ रही है ये है लट्टू जिसे आप भौरा कहते हो जब हम इस बहुरे को गुमाते हैं तो ये एक ना नजर आने वाली लकीर की गिर्थ गुमता है जिसे हम कह सकते हैं कि ये अपने महवर पर गुम रहा है अपने महवर पर गर्थिश कर रहा है यानि अपनी जगा पर रहते हुए इस तरह से घूमना ये महवरी गरदिश कहलाता है उम्मिद करता हूँ आपको महवरी गरदिश समझ गया होगा हमने ये मिसाल इसलिए ली क्योंके हमारी जमीन भी इसी तरह अपने महवर पर अपनी जगा पर गरदिश करती है तो जमीन का अपने ही गिर्द घूमना महवरी गरदिश कहलाता है अब देखते हैं आगे आप लोगोंने गुलोब देखा होगा गुलोब कहते हैं जमीन का एक मॉडल एक बनाए जाता है उसे हम गुलोब कहते हैं गुलोब को अगर हम अपनी जगा पर गुमाएं तो उससे भी आपको जमीन की गरदिश जमीन की महवरी गरदिश का अंदाजा हो सकता है अब देखते हैं गलोब में जो उपरी हिस्सा है उसे हम North N से जाहिर करते हैं इसका मतलब होता है शमाल ये पहला हिस्सा कुतुब शुमाल यानि के नौर्ट पॉल कहलाता है और इसके मीचे का जो हिस्सा है वो उसे हम इस यानि के साउथ कुतुब जुनूबी यानि जुनूब का हिस्सा इससे जाहिर करते हैं अब ये शुमाल और जुनूब इन दोनों के दर्मियान में ना नजर आने वाली एक लकीर कीची गई है, एक फर्जी एक खेली लकीर कीची गई है, जिसका नाम हम ने खते उस्तवा दिया है खते उस्तवा कहते हैं कि शमाली और शमाली कुत्ब और जुनुबी कुत्ब के दर्मियान में ना नजर आने वाली एक फर्जी यानि एक ख्याली खत उसे हम खते उस्तवा कहते हैं जो जमीन को दो बराबर हिस्सों में दो मसावी हिस्सों में पक्सिम करता है अब इसकी वज़े से उपर का जो हिस्सा है वो शमाली निस्व कुर्रा और नीचला हिस्सा जुनूबी निस्व कुर्रा कहलाता है और दर्मियान से गुजरने वाला खत खते उस्तवा कहलाता है अब हम दिन और रात इसके बारे में मालूमात हासिल करेंगे जैसा कि हम जानते हैं कि हमारी जमीन अपने महवर पर गर्दिश करती है तो होता कुछ इस तरह से है कि जमीन पर जो सूरच की रोशनी पड़ती है जिस जगह पर रोशनी पड़ती है वो हिस्सा रोशन होता है यानि वहाँ पर दिन होता है और जमीन आहिस्ता हिस्ता अपने जगह पर गहूंती है इसकी वज़े से रोशन हिस्सा अंधेरे में चला जाता है और अंधेरे वाला हिस्सा उजाले में आ जाता है तो जहाँ पर उजाला था जहाँ पर दिन था वहाँ पर रात हो जाएगी और जहाँ पर रात थी जहाँ पर अंधिरा था वहाँ पर दिन हो जाता है तो इस तरह से दिन और रात का सस्वर आप लोग इसके जरीए समझ सकते हैं और एक बात में आपको और बताता चलूं कि जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी जमीन मगरिब से मश्रिक की जानेब घूंगती है अब देखते हैं हम अगला टॉपिक तुलुवे आफ्ताब और गुरुवे आफ्ताब तुलुवे आफ्ताब सूरज का निकलना गुरुवे आफ्ताब सूरज का डूपना जैसा कि आपने तस्विर में देखा अब हम इसकी तफसील इसके आगे से देखते हैं तुलुवे आफ्ताब को समझने के लिए हम एक गुलोब पर एक टिकली लगा देते हैं और गलोब को आहिसता हिसता घुमाते हैं तो इसमें होता यह है कि रोशन हिस्सा अंधेरे में जाएगा और अंधेरे वाला हिस्सा दोबारा से रोशन हो जाएगा तो यह पहले 12 गहंटे का जो वकफ गुजरेगा जिस पर जमीन पर उजाला होता है और उसके बाद का जो वक्फा गुजरता है 12 घंटे जमीन पर अंधिरा होगा और आप गौर करेंगे तो टिकली को दो एक उजाला और अंधिरा इस तरह से मुकमल करने के लिए 24 घंटे का वक्त दरकार होता है इस 24 घंटे को एक यौम यानि कि एक दिन कहते हैं हम कह सकते हैं कि हमारी जमीन को महवरी गर्दिश यानि अपने महवर पर मुकमल तोर पर एक मरतबा गुमने के लिए जो वक्त दरकार होता है वो एक दिन का होता है एक यौम का होता है एक मतवाफ फिर से इसे नोट कर लीजिए कि जमीन को अपने महवर पर गर्दिश करने के लिए 24 गंटे का वक्त दरकार होता है यानि उसे 24 गंटे लगते हैं 24 गंटे में जमीन अपने महवर पर एक गर्दिश मुकमल कर लेती है इसे हम इस मिसाल के जरीए देख सकते हैं अभी आपने देखा कि एक यौम यानि किस तरह से मुकमल होता है दिन और रात मिला कर 24 गंटे का वकफा गुजरता है जमीन अपनी जगा पर एक चकर मुकमल करती है उसे हम एक यौम कहते हैं जिस के लिए इसे 24 गंटे का वक्त दरकार होता है अगर हम इसे 24 बराबर हिस्सों में तक्सीम करें तो एक हिस्सा एक गंटा कहलाता है अब देखते हैं साल ये किस तरह से होता है आप जानते हैं कि जमीन अपने महवर पर गर्दिश करते हुए सूरज के अत्राफ भी गर्दिश करती है यानि कि जमीन सूरज के मदार पर गर्दिश करती है इसे जमीन की मदारी गर्दिश कहते हैं अब इसे हम इस तस्विर के जरीए समझने की कोशिश करेंगे कि जमीन की मदारी गर्दिश क्या है जमीन का अपनी जगा पर गर्दिश करना महवरी गर्दिश कहलाता है जिसे एक दिन में वो अपनी जगा पर घूम कर एक चक्र मुकमल कर लेती है जमीन अपने महवर पर गर्दिश करते हुए सूरज के अत्राफ चक्कर लगाती है यानि इसे हम जमीन की मदारी गर्दिश कहते हैं जमीन को मदार की गर्दिश करने के लिए एक साल का वक्फा दरकार होता है जो तकरीबन 365 दिन 6 गंटे का होता है ग्रिगोरियन केलेंडर के मताबिक जमीन सूरज के अत्राफ गर्दिश करने के लिए 365 दिन 6 गंटे का वक्फा लगाती है अब लीप इयर और लीप साल ये क्या होता है इसके बारे में हम अगली वीडियो में तफ्तिल से मालमात हसिल करेंगे तब तक के लिए शुक्रिया हूँ तक के लिए शुक्रिया हूँ